स्वागत है आप सबका पाकिस्तान टूर ऑफ जिम्बाब्वे के अंदर। ये दूसरा ओडीआई मैच है जो खेला जाएगा क्वीन स्पोर्ट्स क्लब बुलावायो पे। मैच टाइमिंग है दोपहर के एक बजे। और क्या कमाल का मैच रहा पिछला, जहां पर पाकिस्तान को मैच जीतना चाहिए था पहले गेंदबाजी करके, ओवरकास्ट कंडीशंस भी थी, बट वहाँ 205 जैसा स्कोर था साधारण, उसको भी चेस नहीं कर पाए पाकिस्तान की टीम। एंड जो पूरा क्रिकेटिंग मीडिया था, या आप कह सकते हो जो फैंस थे, वो सब ट्रोल कर रहे थे पाकिस्तान को। मेरे पास किसी भाई ने फोटो भी भेजी थी कि जिम्बाब्वे का बंदा है जो जूता मार रहा है या पाकिस्तान को इन्होंने ये मेंशन किया हुआ आप देख सकते हैं। तो अलग ही लेवल का ट्रोल किया गया था। जहाँ पर ये टीम पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया में दो एक से सीरीज जीत के आ रही थी, यहाँ पर सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी सीरीज जाएगी, बट हुआ क्या, जिम्बाब्वे कहती भाई आप मेरे घर में खेल रहे हो। पिछले मैच की समरी देखते हैं क्या हुआ था फर्स्ट ओडीआई में। पाकिस्तान ने टॉस जीता, पहले गेंदबाजी का फैसला किया। इनके फेवर में सारी कंडीशंस थी, वहाँ पे ओवरकास्ट कंडीशंस प्लस सुबह बारिश हुई थी, पिच में मॉइस्चर था। जिम्बाब्वे के 205 रनों पे रोका, 206 का टारगेट था। एंड एंग्रावा जो बॉलिंग करते हैं वो 48 रन की पारी खेल के जाते हैं। रजा एवरग्रीन प्लेयर उनचालीस रन, मारूमनी ने 29 किया और शॉन विलियम्स ने 23 किया, जिसमें अलग ही इंटेंट था इनका। फैजल अकरम तीन विकेट, सलमान अली आगा तीन विकेट, हैरिस रऊफ, आमिर जमाल को एक एक सफलता मिली। पाकिस्तान आती है चेस करने, मैच में बारिश आ गई, डीएलएस मेथड लगता है और इन्होंने 21 ओवर के अंदर मात्र 60 रन बनाए थे, साथ में 6 विकेट भी गंवा दिए और जिम्बाब्वे इस मैच को 80 रनों से डीएलएस मेथड के थ्रू जीत जाती है। रिजवान 19 रन की पारी खेल रहे थे, नाबाद 43 गेंदों में। ये अपना रणजी ट्रॉफी का एडिशन देने आए थे यहाँ। एंड कामरान गुलाम 17, सैम आयुब ग्यारह और इरफान खान न्याजी ने सात बनाए थे। रजा को दो सफलता मिली एक ही ओवर में, मुजरबानी दो विकेट एंड शॉन विलियम्स को भी दो सफलता मिली और इनका स्पेल तो कुछ अलग ही जा रहा था, छह ओवर में बारह रन दिए थे मात्र। एंड ग्वांडू का डेब्यू था, विकेटलेस चौदह रन देखे दो ओवर के अंदर। तो ये जो सीरीज है ना उसमें ये पहले तो माइलस्टोन की बात कर लेते हैं। जो ब्लेसिंग मुजरबानी है अपना पचासवां ओडीआई मैच खेल रहे हैं एंड हैरिस रऊफ अपना पचासवां लिस्टे मैच खेलेंगे। लिस्टे में क्या होता है, ओडीआई प्लस जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं पचास ओवर के, वो एड ऑन होते हैं। तो आप देखो इस सीरीज के अंदर इसके बाद थर्ड ओडीआई देखने को मिलेगा अट्ठाईस तारीख को, फिर टी ट्वेंटी सीरीज भी यहाँ पर खेली जाएगी एक तीन पाँच तारीख को। तो सारे मैचेस की आपको कवरेज देखने को मिलेगी। तो अभी वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, पिच के बारे में बात करूंगा कि कंडीशंस कैसी रहती है, लास्ट गेम में क्या हुआ था, एंड फिर हम आएंगे प्लेयर के स्टैट्स की तरफ, डेटा की तरफ, मैचअप्स की तरफ। तो मजा आएगा, देखते हैं इस मुकाबले में होता क्या है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। पिच रिपोर्ट देखते हैं तो क्वीन स्पोर्ट्स क्लब बुलावायो पे मुकाबला है, जहां पर फर्स्ट ओडीआई हुआ, 205 बनाया, अभी पूरी मैच समरी मैंने डिस्कस करी थी। एंड पाकिस्तान 21 ओवर में 60 रन बना पाई, 277 उससे पहले बना था यहाँ।
278 बना दिया था नेदरलैंड्स ने स्कॉटलैंड के अगेंस्ट चेस करते हुए, वो मैच आपको याद होगा, जिसकी वजह से 2023 का वर्ल्ड कप खेली थी नेदरलैंड्स की टीम। 234 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। 165 बना, टारगेट यहाँ पर चेस हो गया। 213 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ, वो एक सौ I mean तीन सौ बत्तीस बना, चेसिंग टीम 318 बना देती है। तो नॉर्मली आपसे सीरियसली कहूँ, यहाँ पर फिर से इस मैच में हल्के से बारिश की चांसेस है, तो जो भी कप्तान टॉस जीते हैं वो गेंदबाजी करेगा। सुबह के साढ़े नौ बजे ये मैच स्टार्ट होता है जिम्बाब्वे में, अपने भारत के अंदर तो एक बज रहे होते हैं दोपहर के। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है कि लोकल टाइम वहाँ का कितना है। तो सुबह सुबह पिच के अंदर हल्का सा मॉइस्चर होता है, अंडर द कवर्स होती है। और मैं शौक था कि लास्ट गेम में पाकिस्तान के बॉलर्स ने फ़ायदा नहीं उठाया था, तो स्पिनर्स ने विकेट्स निकाले थे, पेसर्स को आके विकेट निकालना चाहिए था आमिर जमाल को और हसनैन से मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था, उन्होंने कुछ नहीं किया वहाँ। जिम्बाब्वे यहाँ पे बारह में से चार मैचेस जीत चुकी है, पाकिस्तान छः में से पाँच मैचेस जीती है। बैटिंग फर्स्ट सात मैचेस जीतेंगे यहाँ पे तेरह में से। लास्ट गेम भी बैटिंग फर्स्ट वाली टीम जीती और जो लास्ट मुकाबला था उस गेम में पाँच विकेट पेस और दस विकेट स्पिन के नाम रहे। जो पिछले तेरह मैचेस हुए हैं यहाँ पेसर्स ने एक सौ एक विकेट निकाला है, पहली पारी के अंदर सिक्सटी सिक्स है, सेकंड इनिंग्स में थर्टी फाइव है, राइट आर्म पेसर नब्बे, लेफ्ट आर्म पेसर का ग्यारह। स्पिनर्स के नाइन्टी फोर विकेट्स है, पहली पारी में फोर्टी फाइव, दूसरी पारी के अंदर फोर्टी नाइन। तो पहली पारी में पेसर्स का रोल अच्छा खासा होता है यहाँ पर, ऐसा देखा गया, आप नंबर्स भी देख सकते हैं। और सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स का बहुत ज़्यादा बोलबाला होता है, ऑफ स्पिनर्स चौंतीस, लेग स्पिनर्स सैंतीस, चाइनामैन तीन और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का यहाँ पर कुल मिला के बीस विकेट है। ये आप पिच की फोटो देखो, जो लास्ट मैच हुआ था ना उसमें ऐसी पिच थी, पिच पे हल्की सी टिंस थी ग्रास की जो पिच को होल्ड करके रख रही थी, एंड मॉइस्चर था, आप खुद देख सकते हो, हल्के हल्के यहाँ पे ब्लैक पैचेस बने हुए थे जो मॉइस्चर को दिखा रहे थे। तो ये देखो आप, ड्राई सरफेस भी था, मतलब कई एरिया में ग्रास थी। देखो यहाँ हल्की सी लाइव ग्रास है, ये पूरा ड्राई हो गया, ये पूरा ड्राई सरफेस हो गया, क्रैक्स विजिबल है। तो ये जो पिच है ना, ये जिम्बाब्वे में ऐसी ही रहती है जहाँ प्रॉपर मेंटेन नहीं किया जाता पिचेस को, वहाँ इतने फंड अवेलेबल नहीं होते जो हम ऑस्ट्रेलिया, इंडिया ये सब में देखते हैं ग्राउंड्समैन्स के लिए। तो ये रीज़न है कि बॉलर्स को ही विकेट फेवर कर सकता है, जितना मुझे फिर से लग रहा है। ये देखो ऐसा अंडर द कवर्स थी पिच लास्ट गेम में। और ये डायमेंशन सिक्सटी थ्री सेवेंटी सामने एट्टी फोर मीटर्स रहता है एंड ये स्टेडियम का पूरा व्यू है। तो कैसे लगी आपको पिच रिपोर्ट कमेंट करके मेरे को बताना। वेदर फोकस आप देख लो एक बारी, वरना आप कहोगे भाई माहौल तो कुछ अलग ही लग रहा है मेरे को। सुबह इतने बारिश के चांसेस नहीं है, बारिश आएगी सेकंड इनिंग्स में, जैसा हमने पिछले मैच में देखा था, बहुत लंबी बारिश आ सकती है सेकंड इनिंग्स में। वहाँ पे साढ़े नौ बजे मैच शुरू होगा, ठीक है, और फिर दो बजे के आसपास एक दो बजे बारिश स्टार्ट हो जाएगी वहाँ। तो आप समझ लो सेकंड इनिंग्स के फिर से दस पंद्रह ओवर हो चुके होंगे इजीली।
तो अब देखें जो टीम में यहाँ है, हेड टू हेड दोनों खेली हैं, उसमें से चार एक से आगे पाकिस्तान है, एक मैच इनका नो रिजल्ट गया है। ताड़ेवंशी मरुमुनी ने लास्ट गेम में कीपिंग करी थी, ओपन करते हैं गुम्बिया के साथ। डैन मेट्स आपको वन डाउन दिखेंगे, टू डाउन क्रेग इरवाइन है जो कप्तान है, शॉन विलियम्स, सिकंदर रजा, ये दो प्लेयर्स पे टीम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहती है। ब्रायन बेनेट ये भी बहुत अच्छा यंगस्टर है, Brandon Mavuta, Richard Ngarava, Blessing Muzarabani and Trevor Gwandu आपको दिख जाएंगे। गांडू नहीं है, ग्वांडू है, ठीक है, आगे चलते हैं। तो आगे भाई साहब यहाँ पे पाकिस्तान के प्लेयर है सैम आयु, अब्दुल्ला शफीक ओपन करते हैं, कामरान गुलाम, रिजवान आते हैं, टू डाउन कप्तान है, एंड आशिबुल्ला खान दिखेंगे आपको, सलमान अली आगा, इरफान खान न्याजी, आमिर जमाल, अईस रौफ, हसनैन, फैजल अकरम। बहुत अच्छा लेफ्ट आर्म चैन है मैंने ये भी। ये ओडीआई नंबर्स हैं किसके, जिम्बाब्वेन प्लेयर्स के, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के लिए समझाता हूँ। क्रेग इरवाइन ने 119 मैचेस खेले हैं, ठीक है, 115 पारियों में बैटिंग करी है, तैंतीस की एवरेज है, साढ़े तीन हज़ार रन है, बीस अर्धशतक है, 115 पारियों में चार शतक है। तो नंबर्स आप पढ़ो जो आपको हेल्प करेंगे। और शॉन विलियम्स की एवरेज भाई साहब बड़ी इंप्रेसिव अड़तीस की, सिकंदर राजा की उनचालीस की, I mean छत्तीस की एवरेज है। ये दो प्लेयर्स इस टीम के लिए आप कह सकते हो जान है, शान है, सब है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखो ये दोनों प्लेयर्स आपको दिखते हैं, Sean Williams eighty three and Sikandar Raza eighty eight, दो हाईएस्ट विकेट टेकर्स इस टीम के लिए। ताड़ीवंशी मरुमनी ने पिछले गेम में उनतीस रन किया, बैटिंग फर्स्ट करते हुए, कीपिंग से अच्छे खासे पॉइंट्स दिए थे। पांच मैचेस में वन सिक्सटी सेवन रन से एक फिफ्टी है पांच इनिंग्स के अंदर, फॉर्म उनतीस, दस, पंद्रह, अड़तालीस, चौदह। एक स्टाइलिश प्लेयर है। इवन जब भी gym Afro T ten league होती है बहुत बात करी जाती है इसकी कमेंटेटर्स के थ्रू, हर साल इसका अच्छा जाता है जिम एफ्रो में। एंड बहुत ही टैलेंटेड लड़का, देखते हैं इस गेम में क्या करेगा। गुम्बिया पंद्रह रन से बैटिंग फर्स्ट रन आउट हुआ था, वेन्यू के ऊपर तेरह मैचेस में तीन सौ तेरह रन से सात कैच पकड़े हैं इसने। वैसे डैन मेट्स का आठ रन है, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में पांच विकेट, फोर्टी टू रन, दोनों बार बैटिंग फर्स्ट किया है। एक बार इसने बनाया था यहाँ पे आठ, जो लास्ट मैच था, उससे पहले इसने यहाँ पे चौंतीस किया था और फाइफर भी थे इसका जो लेटेस्ट यहाँ एक मैच हुआ था। क्रेग इरवाइन सात मैचेस में एक सौ सत्रह run against Pakistan ODI format में, बावन तीन एक छः बैटिंग फर्स्ट, चेस पे चौदह इकतालीस है। वेन्यू पे बयालीस मैच, लगभग चौदह सौ रन है, दो शतक, ग्यारह अर्धशतक, उनचालीस पारियों के अंदर। फॉर्म ठीक रहा है, छः चौंतीस, अट्ठासी, एक सौ पैंतीस, सात तेरह। सलमान अली आगा एक ऑफ स्पिनर होंगे और सामने फैजल अकरम। रियल टेस्ट होगा। इवन लास्ट गेम में जो हैरिस रॉफ थे, बहुत ज़्यादा गुस्सा थे अंपायर से, क्योंकि एक तो आउट ही था यार, अंपायर ने पता नहीं क्यों आउट नहीं दिया था इनको, बाद में इनको आउट भी किया था बट वो कैच आउट हुए थे फिर।
शॉन विलियम्स 20 मैच 616 रन उनचालीस के एवरेज। लास्ट गेम में भाई साहब इनका इंटेंट देखने लायक था, सामने से विकेट्स गिर रहे हैं, कुछ सत्तर अस्सी रन पे तीन चार विकेट गिर गए। बट ये प्लेयर अपने अलग ही शॉट्स खेल रहा है पूरे और बहुत हाई क्वालिटी शॉट्स थे, तो इंटेंट बहुत अच्छा। बॉलिंग में छः ओवर में बारह रन देना, दो विकेट निकालना is something very serious performance. 68 match 1900 run यहाँ पे, 35 की एवरेज है, इकहत्तर विकेट्स है। गोल्डन नाम है ये और गोल्डन फॉर्म में चल रहे हैं अभी फिलहाल। सबसे बेस्ट एवरेज है इनकी, सिकंदर राजा से भी बढ़िया एवरेज ओडीआई फॉर्मेट में अड़तीस की, रजा की छत्तीस की एवरेज ओडीआई में। रजा बारह मैचेस में टू नाइन्टी सेवन रन आठ विकेट है, हर बार आते हैं परफॉर्मेंस देते हैं। बैटिंग फर्स्ट शतक नाबाद बत्तीस दो दो पैंतालीस एंड लास्ट गेम में उनचालीस था, कॉमा उनचालीस आएगा यहाँ। चेस पे छः आठ छत्तीस उन्नीस आठ, तो नॉर्मली बैटिंग फर्स्ट में बहुत अच्छे नंबर्स रहे और इस वेन्यू पे छत्तीस मैच खेला है, तीन शतक पाँच अर्धशतक, बारह साढ़े बारह सौ रन से चौबीस विकेट है। अच्छे फॉर्म में देखो, उनचालीस रन दो विकेट, चौरासी रन जीरो विकेट, इक्कीस रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन तीन विकेट, एक सौ तैंतीस नाबाद, तीन रन पाँच विकेट, दो विकेट। मतलब यार ये लिस्ट खत्म ही नहीं होती है। उम्र के साथ प्लेयर्स की रिफ्लेक्सेस कमज़ोर होती है, रज़ा का उल्टा है, उम्र के साथ इनकी रिफ्लेक्सेस और बढ़िया हो रही है, परफॉर्मेंस और अच्छे आ रहे हैं इनके। ब्रायन बेनेट का बीस रन लास्ट गेम में बॉलिंग करा सकते थे, ये भी बहुत अच्छे बैटर है, बस बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, टॉप ऑर्डर में टीम इसको फिट कर सकती थी, डैन मैट्स के बदले और मैट्स को नीचे ला सकती थी। अच्छे फॉर्म में ये भी है, ऐसा नहीं है। ब्रेंडन मऊता लास्ट गेम में बॉलिंग की जरूरत ही नहीं पड़ी, दो स्पिनर्स तो पहले ही डाल रहे थे शॉन और सिकंदर, थर्ड स्पिनर ये होता, थोड़ा लेट आता ये। एक रन बैटिंग फर्स्ट और दस मैचेस में यहाँ पे दस विकेट एट्टी थ्री रन है। एंगरावा छः में दो विकेट, पांच बार तो विकेटलेस जा चुका है, छः मैचेस खेल गए। वेन्यू पे आठ मैच में पाँच विकेट है एंड फॉर्म भी ऐसा रहा है कि एक एक विकेट या तो विकेटलेस। मुजरबानी का आठ मैच में ग्यारह विकेट, बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड पाँच मैच में आठ विकेट। थोड़ी सी डिफिकल्टी फेस हो रही थी जब प्लेयर्स इसको फेस कर रहे थे पाकिस्तान के, क्योंकि इसके पास हाइट अच्छी खासी, एक माले की तो उसके गर्दन है, दूसरे माले से इसका बॉल आती है और अलग ही भाई इसका माहौल है। बारह मैचेस में बारह विकेट है वेन्यू के ऊपर, फॉर्म भी अच्छा रहा है, दो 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 एक जीरो एक तीन जीरो एक दो। ट्वेर ग्वांडू, गांडू नहीं है, पहले ही कह रहा हूँ मैं, अच्छा आदमी है ये। जीरो विकेट है बॉलिंग सेकंड करते हुए, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में जीरो विकेट है, फॉर्म जीरो दो तीन दो दो तीन, अच्छा बॉलर है ये भी, बट इतनी वैल्यू शायद ना मिले फैंटेसी में। एक तो यंगस्टर अपनी टीम में जगह बनाने की कोशिश कर रहा है, तो वो थोड़ा सा एक इशू है। तो पिछले गेम में एंगरावा मुजरबानी ने नई गेंद ली, पहला चेंज शॉन विलियम्स, डेथ में एंगरावा मुजरबानी रजा आएंगे। ये पाकिस्तानी प्लेयर्स के ओडीआई नंबर्स हैं, ये इनके बॉलिंग नंबर्स हैं, पढ़ सकते हैं आप इनको। आगे चलते हैं। सैम आयुब ग्यारह रन की पारी लास्ट गेम में चेस करते हुए विकेटलेस, दो ओवर का स्पेल था और अच्छे बॉलर है मेरे हिसाब से। अगर ये इसको एक दो तो पक्का मिलेंगे मैच में, उसमें अगर इसने अच्छी लाइन पकड़ ली ना, अच्छा बॉलर है। पीएसएल में बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी फरवरी में जो हुआ था इस साल, वहाँ बहुत अच्छा दिखा था विद द बॉल. तो विकेट टेकर है, ड्रॉप मत करिए इस प्लेयर को। With the bat with the ball भी वैल्यू है, अच्छे शॉट्स मारता है, पिकअप।
अब्दुल्ला शफीक का एक रन चेस करते हुए एक वाइड गेंद को उसने टिकल कर दिया था और कीपर ने कैच पकड़ा। अच्छा टच प्लेयर है ये भी। अगर आप इसको ओडीआई नंबर्स देखते हैं, अब्दुल्ला शफीक पंद्रह पारियों के अंदर पाँच अर्धशतक एक शतक है, बहुत अच्छा प्लेयर है ये भी। कामरान गुलाम सत्रह रन चेस करते हुए वेन्यू के ऊपर सत्रह, लास्ट गेम में बहुत कंफर्टेबल दिखा ये भी, छोटी हाइट है और <clears throat> बाउंस को अच्छे से खेलते हैं ये, कट वगैरह जैसे कैटी मैक खेलती है सेम वही स्टाइल है इनका खेलने का, कट शॉट बहुत अच्छा मारते हैं, स्कोर ऑफ द विकेट सत्रह पाँच छत्तीस उनचालीस ग्यारह दो एक। ये भी पार्ट टाइमर अच्छा बॉलर है, बट बॉलिंग शायद ही कराएं। रिजवान का सात मैच में एक सौ सत्ताईस रन आठ कैचेस पकड़े हैं, लास्ट गेम में तीन कैच थे, उन्नीस रन की पारी दी इसी वेन्यू के ऊपर, अच्छे पॉइंट से भी देगा। सलमान आठ ओवर आठ ओवर डाल दिया था, तीन विकेट निकाले थे, इंपॉर्टेंट है लेके चलिए। हसीबुल्ला जीरो रन चेस करते हुए, बैटिंग ऑर्डर वैसे ही नीचे है। इरफान खान नियाजी सात रन चेस करते हुए वेन्यू के ऊपर भी, और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अच्छा खेलता है कंपेयर टू ओडीआई। आमिर जमाल को एक विकेट मिला with the bat with the ball दोनों तरफ से वैल्यू। लास्ट गेम में नॉट आउट रहा था जीरो पे, इक्कीस ओवर का मैच हुआ, लंबा मैच होता तो विद द बैट भी पॉइंट देके देता आपको ये। हरीश रॉफ का तीन में दो विकेट्स हैं और लास्ट गेम में एक विकेट मिला, ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं पड़ी इनकी, सात ओवर का स्पेल डाला था। हसनैन का दो मैच में छः विकेट, एक फाइफर भी इस टीम के खिलाफ, एंड एक इंपॉर्टेंट एसेट होगा, कोलेप्स करा सकता है टॉप ऑर्डर को। फैजल अकरम ने तीन विकेट निकाले, एक इंपॉर्टेंट एसेट। अब देखो पिछले गेम में हुआ ये था, आमिर जमाल हसनैन ने नई गेंद पकड़ी, पहला चेंज सैम आई हो तो आग, सलमान अली आगा होंगे, एक तो स्पिनर आता ही है। डेथ फेस में हरीश रॉफ, आमिर जमाल, हसनैन आपको दिख जाएंगे। मरुमनी वर्सेस हसनैन, छः गेंद एक रन, तीन पारियों में दो बार आउट किया है। डैन बर्ट्स वर्सेस आगा, चार ball zero run. Craig Ervine versus Haris Rauf फिर से आउट कर दिया इनको, छह पारियों में तीन बार आउट किया है, अड़तीस गेंद के अंदर सोलह रन देके। शॉन विलियम्स वर्सेस आगा, चार बॉल जीरो रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। और सिकंदर राजा को पीएसएल में भी आउट किया था फैजल अकरम ने, जो लेफ्ट आर्म चाइनामैन है मुल्तान सुल्तान के, तेरह बॉल छह रन, दो इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है इसको। ब्रायन बेनेट का नहीं है मैचअप, ब्रेंडन मोता का भी नहीं है। अब आते हैं सैम आयुब की तरफ। लास्ट गेम में मुजरबानी के शिकार बने और जो ये हमारे अब्दुल्ला शफीक है तो दो बार आउट हो चुके हैं मुजरबानी के सामने, तीन पारियों में तेरह बॉलों में बारह रन है। एंड रिजवान अप अगेंस्ट रजा, चालीस गेंद पचास रन, सात इनिंग्स में दो डिसमिसल्स। रिजवान ने इसको मुजरबानी को अड़तीस अड़तालीस रन बनाए अड़सठ गेंदों में, दस पारियों में दो बार आउट किया। सलमान वर्सेस मुजरबानी, छः गेंद तीन रन, दो इनिंग्स में दो डिसमिसल्स, रजा ने इसको आउट कर ही दिया था। हसीबुल्ला वर्सेस मुजरबानी, छः गेंद तीन रन, दो इनिंग्स में दो डिसमिसल्स है। यहाँ पर एक छोटा सा करेक्शन है, हसीबुल्ला वर्सेस मुजरबानी नहीं है, सिकंदर रजा आएगा। वही सोचो डिजाइनर मेरा थोड़ा अतरंगी है, कभी कभी मिस्टेक करता रहता है, बट पकड़ में आ जाती है मिस्टेक्स। यहाँ सिकंदर रजा आएगा, इसको दो बॉलों के अंदर जीरो रन दिया था और एक बार आउट कर रखा है एक इनिंग्स में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एंड आगे चलते हैं।
Common captain Sikandar Raza, Sean Williams से दो ही प्लेयर्स होते हैं मोस्टली सेफ। हैरिस रॉफ आपके पास ऑप्शन है, सैम अयूब का है, रिजवान आगा को भी आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बना लेते हैं फटाफट बिना देरी करे। तो कीपिंग सेक्शन में आपके पास रिजवान है जो सबसे बेहतर है। मरुमनी को भी आप चाहे तो बैक कर सकते हैं, थोड़ा रिस्क है, रिवॉर्ड भी आपको मिल सकता है, कीपिंग वैल्यू है। सैम अयूब को ले लीजिए यहाँ से। अब्दुल्ला शफीक भी एक बहुत अच्छा प्लेयर है। ऑलराउंडर में सिकंदर रजा, शॉन विलियम्स, सलमान अली आगा, कामरान गुलाम को भी आप बैक कर सकते हैं, अच्छा बैटर है, वैल्यू देके जा सकता है। मैं आमिर जमाल को बैक करूंगा because overs confirm है सात आठ मिनिमम, और बैटिंग से वैल्यू है, जिस तरह से पाकिस्तान लास्ट गेम में खेली थी, बैटिंग से तो वैल्यू खैर बनती ही है। हैरिस रॉफ इंपॉर्टेंट होंगे। एंगराओ का आप चाहे तो बैक कर सकते हैं, मसनैन को लूँगा, फैजल आक्रम को लूँगा यहाँ से। तो ये मेरे दस प्लेयर्स हो गए। अब इलेवन प्लेयर आपके पास ऑप्शन मैं क्लियर कर देता हूँ कि आप मुजरबानी को बैक कर सकते हो। मुजरबानी को अगर आपको लेना है बॉलिंग फर्स्ट में तो खैर मैं रखूँगा ही रखूँगा मुजरबानी को, ठीक है, कोई डाउट ही नहीं है। बॉलिंग फर्स्ट में मुजरबानी मेरी टीम में होंगे ही होंगे, डेथ ओवर में उसके दो ओवर रहते हैं मोस्टली इस वजह से। बट यहाँ देखो मैंने क्या किया, मैंने दो ओपनर्स को लिया है, सैम आयुब, अब्दुल्ला शफीक। तो मैं नहीं चाहूँगा कि मुजरबानी नई गेंद से आके विकेट निकाले अगेंस्ट this two openers, मेरा तो यही कॉल रहेगा। तो आप चाहे तो मुजरबानी को लो, तो फिर एक ओपनर को निकाल दो, जिसमें से आयुब को तो निकालना थोड़ा सा रिस्की है, बॉलिंग वैल्यू है। अब मैं नहीं कह रहा कि बैटिंग में रन्स मारेगा ही, पॉइंट्स देगा ही, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रहा, बस मैं आपको वैल्यू बता रहा हूँ जो फैंटेसी वैल्यू होती है ना कि पॉइंट्स स्विच करने की, उसकी बात कर रहा हूँ। तो आप मुजरबानी को बैक कर सकते हो, या तो एंगरावा को बैक कर लो, या फिर आपके पास एक ऑप्शन है कामरान गुलाम का जो टॉप ऑर्डर में अच्छा प्लेयर है। एंड यहाँ से आ, कोई इतना सेफ पिक नहीं है, मरुमनी को आप चाहे तो बैक कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं जो सोच रहा हूँ वो है कि सेफ जाने के लिए मैं चले जाऊँगा मुजरबानी के साथ, वैल्यू भी है। एंड मैं दुआ ये करूँगा यार दोनों ओपनर्स को आउट ना करे, फिर सेकंड स्पेल में आ जाए और वहाँ पे आउट कर दे किसी को भी, फ़र्क नहीं पड़ेगा इतना। बट मैं चाहता हूँ दोनों ओपनर्स रन बनाए। तो सबसे टॉप कैप्टनसी ऑप्शन ये दोनों हैं। हैरिस रॉफ को करके फ़ायदा है, अभी भी मैं कहूँगा ऐसा नहीं कि फ़ायदा नहीं है, सत्रह परसेंट जनता कैप्टन भी कर रही है, अच्छे पेस से बॉलिंग करा रहा है, बैक कर सकते हैं। देखते रहिए Stats Guruji, मिलता हूँ आपसे टेलीग्राम के ऊपर, तब तक के लिए सी सून, जय हिंद एंड एंजॉय this clash.